नमस्कार दोस्तों, मैं C A Rakesh Singhal, research analyst, और आपका स्वागत है हमारी डेली सीरीज Kal ke Bazaar Main Kya Karein. तो सबसे पहले बात करते हैं आज के बाजारों की, और आज हम आपको निफ्टी और बैंक निफ्टी के लेवल तो बताएंगे ही, और साथ ही साथ आपको एक शॉर्ट टर्म के लिए एक पिक भी देंगे और साथ ही साथ अपने दर्शकों के सवालों के जवाब भी देंगे। तो सबसे पहले बात करते हैं आज के बाजारों की। आज निफ्टी में क्या हुआ, तो सबसे पहले निफ्टी का चार्ट आपकी स्क्रीन पर। आज निफ्टी ओपन हुआ नाइन थ्री सेवन सेवन पर और उसके बाद निफ्टी ने डे हाई लगाया immediately nine three eight three का, लेकिन उसके बाद निफ्टी में प्रॉफिट बुकिंग आ गई, जिसकी वजह से निफ्टी थोड़ा नीचे चला गया और निफ्टी ने नाइन थ्री फाइव जीरो के आसपास होल्ड करने की काफी कोशिश की, बट लेवल को होल्ड नहीं कर पाया और सेकंड हाफ में प्रॉफिट बुकिंग कंटिन्यू हुई, जिसकी वजह से निफ्टी ने डे लो लगाया नाइन टू थ्री एट का और उसके बाद फाइनली निफ्टी ने क्लोजिंग दी नाइन टू फाइव टू की। मंडे इलेवेंथ मई को जब बाजार खुलेंगे तो मंडे के लिए हमें लगता है एक रेंज है नाइन फोर फाइव जीरो से नाइन वन फाइव जीरो। ये एक ब्रॉड रेंज है जो मैं आपको बता रहा हूँ, इस रेंज में रहना चाहिए और नाइन्टी फोर हंड्रेड से नाइन फोर फाइव जीरो की रेंज में एक प्रॉफिट बुकिंग आ सकती है और नीचे की तरफ नाइन्टी वन फाइव जीरो और नाइन्टी टू हंड्रेड ये एक लेवल ऐसा है जहां पे निफ्टी सपोर्ट ले सकता है। तो हमारा व्यू उछाल पे बिकवाली का ही है। उसके बाद बात करते हैं बैंक निफ्टी की। तो बैंक निफ्टी का चार्ट आपकी स्क्रीन पर। बैंक निफ्टी की बात करें फ्राइडे की, बैंक निफ्टी फ्राइडे को ओपन हुआ था one nine eight four four पर। उसके बाद बैंक निफ्टी ने डे हाई लगाया उन्नीस नौ सौ सत्तर का, लेकिन उसके बाद बैंक निफ्टी में प्रॉफिट बुकिंग आई और जो कि कंटिन्यू रही। बैंक निफ्टी डाउनवर्ड रेंज में रहा और बैंक निफ्टी ने डे लो लगाया उन्नीस दो सौ पिचासी का और फाइनली बैंक निफ्टी ने क्लोजिंग दी उन्नीस तीन सौ तिरपन की। मंडे के लिए यानी इलेवेंथ मई के लिए अगर हम बात करें तो मेरी बैंक निफ्टी की रेंज बीस एक सौ से उन्नीस हजार की एक ब्रॉड रेंज में आपको बता रहा हूं, जिसमें कि उसके अंदर एक रेंज रह सकती है उन्नीस नौ सौ से उन्नीस दो सौ, यानी कि बीस एक सौ से बीस हजार की रेंज में प्रॉफिट बुकिंग आ सकती है और नीचे में उन्नीस एक सौ से उन्नीस हजार की रेंज में एक सपोर्ट आ सकता है। हालांकि हमारा व्यू उछाल पे बिकवाली का ही है। अब बात करते हैं आपका पिक ऑफ the day की। तो आज का हमारा पिक ऑफ the day है एच ए एल लिमिटेड, यानी हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड, एक सरकारी कंपनी है। आज का भाव इसका पांच सौ दो रुपए के आसपास है। स्टॉक को आप पांच सौ रुपए के आसपास खरीद सकते हैं और हमारा टारगेट प्राइस इसका फाइव सिक्स जीरो पाँच सौ साठ रुपए, जो कि लगभग बारह परसेंट अपसाइड देता है यहाँ से अगले पंद्रह से तीस दिनों में। और हमारा स्टॉप लॉस होना चाहिए four sixty nine closing base पर। हम स्टॉक को क्यों रिकमेंड कर रहे हैं? स्टॉक अभी जो हमारा बाइंग प्राइस है वो स्टॉक के support price, daily support price के आसपास है। साथ ही जो इसका ए डी एक्स है, जो इसकी पॉजिटिव डी आई है, वो नेगेटिव डी आई को इसने अभी क्रॉस किया है। साथ ही साथ स्टॉक ने सेवेंथ मई को एक बुलिश एंगल्फिंग पैटर्न बनाया था विद वॉल्यूम इन राइज, तो उसकी वजह से ये स्टॉक को हम रिकमेंड कर रहे हैं।
अब बात करते हैं दर्शकों के सवालों की। पहला सवाल आया है अजय गुप्ता जी का एट के माइल्स पर। इसका भाव इक्कीस रुपये पैंतालीस पैसे है। Ajay ji micro cap software service company है ये, medium term trend down trend में है, साथ ही डेली लोअर सर्किल लगते हैं स्टॉक में। टेक्निकली वीक स्ट्रक्चर है। स्टॉक अपने डेली, मंथली और ईयरली मूविंग एवरेज से काफ़ी नीचे चल रहा है और साथ ही अगर ये स्टॉक पंद्रह रुपये तक भी आ जाए तो मुझे कोई बहुत आश्चर्य नहीं होगा। हालांकि स्टॉक में अट्ठाईस से उनतीस रुपये तक की मैं ज़्यादा से ज़्यादा अपसाइड एक्सपेक्ट कर रहा हूँ, तो इसलिए स्टॉक को अवॉइड करें और अगर आपके पास है तो कोई भी राइज मिले तो उसमें स्टॉक से निकल जाएं। अगला क्वेश्चन है हेमंत कपाड़िया जी का। इनका क्वेश्चन है पी फाइजर पर। इनके पास फोर एट फाइव टू के रेट के हैं और ये कहते हैं फोर्टी नाइन हंड्रेड का रेट कब आ जाएगा। हेमंत जी, अभी इसका भाव फोर सिक्स जीरो फोर है। बहुत ही अच्छा क्वालिटी स्टॉक है, फार्मास्यूटिकल सेक्टर का स्टॉक है। स्टॉक ने अभी रिसेंटली तीन सौ बीस रुपए का एक स्पेशल डिविडेंड अनाउंस किया था जिसकी एक्स डेट सिक्स सिक्स में थी, तो उसका जो एडजस्टमेंट था उसकी वजह से स्टॉक थोड़ा सा नीचे आ गया है प्राइस। हालांकि हमें लगता है कि स्टॉक को रिकवर होना चाहिए क्योंकि एक तो फार्मा सेक्टर की कंपनी है, बहुत ही अच्छी कंपनी है, साथ ही साथ फार्मा सेक्टर इस समय लाइमलाइट में है। स्टॉक में स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है फोर फोर फाइव जीरो के आसपास, जो कि हमें लगता है नहीं टूटना चाहिए और स्टॉक को फोर नाइन्टी हंड्रेड से फोर नाइन फाइव जीरो तक के लेवल तक जाना चाहिए अगले सात से पंद्रह दिन में। तो बाकी अगर आपके किसी पार्टिकुलर स्टॉक को लेकर कोई क्वेश्चन है तो हमें जरूर लिखें विद टाइम पीरियड और हम उनका आंसर देने की जरूर कोशिश करेंगे। साथ ही हमारे वीडियोस को देखते रहें, लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और घर पर ही रहें, स्वस्थ रहें। धन्यवाद।